बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो टॉपिक है that is called working capital and current asset management. तो ये टॉपिक है हमारा जो हमने डिस्कस करना है और इसके अंदर देख सबसे पहले देखते हैं कि इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक हमने कवर करने हैं। तो सबसे पहला तो जो चीज़ हम कवर करेंगे that is called working capital introduction हम देखेंगे, और उसके बाद working capital इंट्रोडक्शन के बाद हम cash management देखेंगे, और उसके बाद inventory management, account receivable management और अकाउंट पेएबल मैनेजमेंट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने इसमें डिस्कस करनी है। तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि देखें हम बिज़नेस स्टार्ट कैसे करते हैं। जब हम कोई बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल हम एग्जांपल ले लेते हैं कि हमने गारमेंट्स की गारमेंट्स की इंडस्ट्री फैक्ट्री लगानी है, तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए होगा? हाँ जी, सबसे पहली चीज़ तो जो हमें चाहिए होगी दैट is called land चाहिए होगी ना, जगह होनी चाहिए, ठीक है, लैंड एंड बिल्डिंग। इसके अलावा हमें क्या चाहिए? प्लांट चाहिए होगा, प्लांट एंड मशीनरी वगैरह चाहिए होगा। और इन दोनों चीज़ों के लिए हमें क्या चाहिए होगा? इन्वेस्टमेंट चाहिए। इन्वेस्टमेंट के दो मेन सोर्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक हमारे पास या तो इक्विटी से हम पैसा ले सकते हैं और या हम डेट से पैसा ले सकते हैं, या अपना पैसा हो सकता है या हम बैंक से लोन वगैरह लेके या डेट इंस्ट्रूमेंट यूज़ करके डेट फाइनेंसिंग कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ें। अच्छा, उसके बाद जब आप लैंड एंड बिल्डिंग ले लेंगे, प्लांट एंड मशीनरी लगा लेंगे, गारमेंट्स की फैक्ट्री लगानी है आपने, तो उसके अलावा हमें और क्या क्या चाहिए होगा? ज़रा गारमेंट्स है तो उसके बाद हमें क्या चाहिए होगा? इन्वेंट्री चाहिए होगी, क्लॉथ चाहिए होगा, ठीक है, कपड़ा चाहिए, धागा चाहिए, बटन चाहिए, बुकरम चाहिए शर्ट प्रोड्यूस करने के लिए, तो उसको हम क्या कह देते हैं? इन्वेंट्री। इन्वेंट्री के अलावा हमें क्या होगा? जब हम चीज़ ये इन्वेंट्री के लिए हमें क्या चाहिए होगा? कैश चाहिए होगा, ठीक है, या कैश होगा या बैंक होगा। फिर जब हम इन्वेंट्री परचेज़ करेंगे और चीज़ बनाकर बेचेंगे तो कुछ लोग कैश पे पैसे दे जाएंगे, कुछ उधार कर जाएंगे। जो उधार करके चले जाएंगे उनको हम क्या कहते हैं? अकाउंट रिसीवेबल कहते हैं। और जैसे ही जिस तरह हमने अकाउंट क्रेडिट क्रेडिट पे चीज़ें बेच दी अकाउंट रिसीवेबल, तो इसी तरह होता है समटाइम हम इन्वेंट्री भी क्रेडिट पे परचेज़ कर लेते हैं। तो अगर क्रेडिट पे परचेज़ करेंगे तो वहाँ पर अकाउंट पेएबल प्रोड्यूस हो जाएंगे। इसके अलावा जब हम बिज़नेस कर रहे होते हैं तो हमें समटाइम ओवर ड्राफ्ट, जिसको हम क्या कहते हैं, शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग भी कहते हैं या ओवर ड्राफ्ट भी कहते हैं, शॉर्ट टर्म लोन वगैरह जो लेते हैं ये भी हमारे यूज़ होना शुरू हो जाते हैं। तो अगर हम इसको देखें कि है क्या चीज़, तो अगर हम इनके नाम देना शुरू करें तो आप इन दोनों को क्या नाम दे सकते हैं? फिक्स एसेट्स, ठीक है। अगर आप इन दोनों को मिलाएं तो इसको क्या नाम दे सकते हैं? लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग, अगर इसको नाम देना चाहें तो ये आपके पास क्या आ जाते हैं, करंट एसेट्स। और अगर आप इन दोनों को नाम देना चाहें तो ये आपके पास क्या आ जाते हैं, करंट लायबिलिटीज़। ठीक है, तो ये वो चीज़ें हैं। तो इस मीन कि ये हमारे पास क्या है, बैलेंस शीट है ना। ठीक है, तो ये बैलेंस शीट के आइटम्स हैं। अब ये जितने आइटम्स हमने पढ़े यहाँ पर मेंशन किए हैं कि फिक्स एसेट हो गए, लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग हो गई, करंट एसेट्स हो गए, करंट लायबिलिटीज़ हो गई, ये हमने कहीं ना कहीं जाके डिस्कस किए हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी राइटिंग मिक्स हो रही है तो मैं अगली स्लाइड पे ये लिख के लेके आया। तो यहाँ पर ये देखेंगे हमारे पास बैलेंस शीट के आइटम है। ठीक है, अगर हम कुछ याद करें तो हमने लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग के ऊपर कुछ चैप्टर पढ़े हुए हैं, पहले से डिस्कस कर चुके हैं। तो किसी को याद हो तो हमने लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग के ऊपर कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ा हुआ है, का चैप्टर पढ़ा हुआ है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में हम यही देखते थे कॉस्ट ऑफ डेट क्या है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी क्या है, कॉस्ट ऑफ प्रेफर्ड शेयर क्या है। ठीक है, इसके अलावा हमने इसके ऊपर एक और चैप्टर पढ़ा, that is called leverage and capital structure. ये दो चैप्टर हमने इसकी इस टॉपिक के ऊपर, मतलब लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग के ऊपर हम पढ़ चुके हैं। इसी तरह अगर आपको याद हो तो फिक्स एसेट के ऊपर भी हम एक चैप्टर पढ़ चुके हैं, that is called capital budgeting, और जिसके अंदर हम N P V, I R R वगैरह कैलकुलेट करते हैं। तो उसमें यही होता था ना इन्वेस्टमेंट कि हमने ये इस जगह इन्वेस्टमेंट करनी है तो हम ये कैलकुलेट करते हैं कि हमें यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। ठीक है, करनी चाहिए तो कितनी करनी चाहिए। इसी तरह कोई प्लांट, कोई भी नॉन करंट एसेट परचेज करना है तो उसके लिए हम कैलकुलेशन करते हैं कि यार ये इसका पे बैक कब कब होगा, ये हमारे लिए बेनिफिशरी है कि नहीं है, एन पी वी निकालते हैं या I R R निकाल के हम ये देखते हैं कि हमें इस जगह इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो ये हम पहले से पढ़ चुके हैं। तो अब जो हमने चैप्टर जो हमने पढ़ना है, आज जो चैप्टर पढ़ना है जिसको हमने working capital कह दिया, वो इस पे है कि अगर आप करंट एसेट और करंट लायबिलिटीज़ को जो हमने डिस्कस करना है उस चैप्टर को हम कहते हैं working capital. अच्छा, अब ये देखें नाम से ही क्या है, नाम ही उसका क्या है, working capital. कैपिटल किसको कहते हैं, हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं। कैपिटल हम कहते हैं सरमाया, वो असासा जिससे हमने बिजनेस को फिनेंस करना होता है, ठीक है, जिससे हमने बिजनेस। अब यहाँ पर कैपिटल का मतलब सरमाया हो गया, वर्किंग का मतलब क्या, काम। तो working capital जब दोनों को मिलाएंगे तो उसकी डेफिनेशन क्या बनेगी कि day to day, day to day activity को परफॉर्म करने के लिए के लिए डे टू डे एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जो हमें पैसा चाहिए, जो हमें रिसोर्स चाहिए, उसको हम working capital कहते हैं। अब डे टू डे एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, हमने रेगुलर, अगर गारमेंट फैक्ट्री है तो रेगुलर नेचर के अंदर हमें क्या चाहिए, हमें कपड़ा चाहिए, हमें धागा चाहिए, हमें बटन चाहिए, that is called inventory.
ठीक है। इसके बाद हमें इसके अलावा फैक्ट्री में ओवरहेड्स जो छोटे मोटे आएंगे उसके लिए हमें कैश चाहिए। उसके बाद हमने पेमेंट्स करनी है जिनसे हमने क्रेडिट पे चीज़ें परचेज़ की हुई हैं, ठीक है, और वो पेमेंट्स करनी है या हमें प्री पेमेंट्स या हमें अकाउंट रिसीवेबल्स हैं, तो ये ये चीज़ें हैं। और उसके इन सब चीज़ों के लिए हमें क्या चाहिए, हमें कुछ टैक्स पेएबल हो सकते हैं, शॉर्ट टर्म ओवरड्राफ्ट, समटाइम पैसा कम होता है तो बैंक से हम दो माह तीन माह के लिए ओवरड्राफ्ट ले लेते हैं, शॉर्ट टर्म लोन ले लेते हैं, अक्रूवल्स या पेबल पेबल्स बन जाते हैं, हम क्रेडिट पे इन्वेंट्री परचेज कर लेते हैं या क्रेडिट पे किसी से काम करवा लेते हैं तो वो हमारे अक्रूवल्स बन जाते हैं। तो करंट एसेट और करंट लाइबिलिटीज़ को जब मिलाकर स्टडी किया जाता है उस चैप्टर को हम working capital कहते हैं, ठीक है। वर्किंग के लिए जो कैपिटल चाहिए, वर्किंग मीन बिजनेस के ऑपरेशंस के लिए जो आपको पैसा चाहिए, that is called working capital. अच्छा, अब working capital के अगर अगर हम इसकी डेफिनेशन वगैरह देखें तो ये working capital की डेफिनेशंस हैं, हम इसको देख लेते हैं। कहता है working capital क्या is include a firm current assets which consist of cash and marketable securities in addition to account receivable and inventory. मतलब यही है जो हमारे पास इस साइड पे जो एलिमेंट्स आ रहे थे उनका वो नाम ले रहा है कि cash, marketable securities, account pay receivables and inventory. कहता है जब इनको हम सम अप करते हैं तो वो क्या कहलाता है, working capital. It also consist of current liabilities including account payable, note payable and accruals liabilities के करंट एसेट, ये आपके पास क्या आ गए सारी चीज़ें, करंट एसेट्स आ गई, ये आपके पास क्या आ गई, करंट लाइबिलिटीज़ आ गई। और अगर नेट Working Capital के हैं तो क्या होगा कि हम क्या करेंगे, करंट एसेट में से हम करंट लाइबिलिटीज़ को लेस कर देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा बाकी, working capital कि ये वो पैसा है जिसको हमने बिजनेस की एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए यूज़ करना है। अच्छा, अब ये working capital sometime positive होता है, समटाइम नेगेटिव होता है। पॉजिटिव कब होगा, अगर आपके पास करंट एसेट जो हैं are greater than current liabilities तो हमारे पास जो working capital होगा वो पॉजिटिव होगा। और अगर हमारे पास current asset is less than current liabilities तो हम कहेंगे ये working capital हमारे पास क्या है, नेगेटिव है। अब ये पॉजिटिव और नेगेटिव से फ़र्क क्या पड़ता है, तो ये देखें डिपेंड करता है नेचर ऑफ बिजनेस पे, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम देखते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव होता किस तरह है। यहाँ पर तो सिंपल इक्वेशन बना दी, तो अगर भाई करंट एसेट ज़्यादा है, करंट लाइबिलिटीज़ कम है, ठीक है, तो वो वो, वो तो बात समझ आती है। लेकिन अगर करंट एसेट ज़्यादा है, सॉरी करंट एसेट ज़्यादा है, आ, कम है और करंट लाइबिलिटीज़ ज़्यादा है, तो इसका मतलब बाकी करंट लाइबिलिटीज़ किधर चले गई, ठीक है। अगर बाकी करंट लाइबिलिटीज़ कहाँ पर हमने इन्वेस्ट कर दी, मतलब आपने ओवरड्राफ्ट लिया, उससे इन्वेंट्री भी नहीं खरीदी आपने, आपने उससे कैश में भी नहीं कन्वर्ट किया हुआ, तो वो पैसा गया किधर। तो इसका मतलब है देखें बैलेंस शीट की तो दो ही साइड्स हैं, ठीक है, एक साइड पे current assets and fix assets आने हैं, एक साइड पे लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग एंड और शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग आनी है, ठीक है। अब अगर शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग आपने करंट एसेट में पुट नहीं की तो कहाँ पुट की हुई है, ठीक है, तो उसकी वजह से ये पॉजिटिव नेगेटिव है, तो उसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज है वो हम ज़रा शॉर्टली डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि पॉजिटिव नेट working capital क्या होता है, तो वो हमने पहले भी डिस्कस किया। पॉजिटिव कब होगा? जब current assets are greater than current liabilities. तो करंट एसेट करंट लायबिलिटी से ग्रेटर होंगे तो हम वहाँ पर ये क्या कहते हैं कि ये पॉजिटिव working capital आएगा। ठीक है, अब ये होता किस तरह या यहाँ पर फ़र्क क्या पड़ेगा, देखें पहले तो ये देखते हैं कि ये होता किस तरह। देखें हमने कहा कि बैलेंस, ये बैलेंस शीट है आपकी, टी अकाउंट बना हुआ है, ठीक है। अब ये बैलेंस शीट के इस साइड पे आपके पास current assets plus fix assets आ गए और इस साइड पे आपके पास current liabilities plus long term liabilities plus आपके पास इक्विटी आ गई। ठीक है, अब यहाँ पर देखें हमने करंट एसेट हमने कहा is greater than current liabilities, तो it's mean कि करंट एसेट के अंदर जो इन्वेस्टमेंट चाहिए, करंट एसेट के लिए जो पैसा चाहिए वो कुछ हमने करंट लायबिलिटी से लिया हुआ है और कुछ हमने लॉन्ग टर्म लायबिलिटी से लिया हुआ है। अब यहाँ पर हमें फ़ायदा क्या होगा, करंट एसेट शॉर्ट टर्म है, इसका बेनिफिट कब होना है, शॉर्ट टर्म होना है। इसका बेनिफिट क्या होना है, लो रिटर्न होना है, रिटर्न लो होगा। बट हमने ये जो पैसा रिटर्न कब करना है, लॉन्ग टर्म बेसिस पे रिटर्न करना है। ठीक है, तो हमारा रिस्क तो कम हो गया। अब यहाँ पर ना एक और वर्ड भी यूज़ हुआ हुआ है, that is called कि अगर आपके पास पॉजिटिव एनपीवी आ गया तो low return and low risk. अब इसकी example देख लें। देखें हमारे पास जो टोटल पैसा होगा बिजनेस का, वो टोटल पैसा कौन सा है, ये जो इस साइड पे मेंशन किया हुआ है, ये टोटल पैसा है। उसमें कुछ हमने शेयर होल्डर से लिया हुआ है, that is called equity, कुछ हमने बैंक से लोन लिया हुआ है या डिबेंचर इशू किए होंगे या कोई और डेट इंस्ट्रूमेंट इशू किया होगा long term base, that is called long term debt. और कुछ हमने बैंकों से ओवरड्राफ्ट लिया होगा या हमने क्रेडिट, क्रेडिट पे इन्वेंट्री परचेज की होगी, that is called current liabilities. ये हमारा टोटल रिसोर्स है। ये रिसोर्स किस जगह पे इन्वेस्ट होना है वो दो साइड्स हैं और वो कौन कौन सी चीज़ें हैं, या तो फिक्स एसेट में लग जाएगा या वो करंट एसेट में लग जाएगा। अब दोनों करंट एसेट और फिक्स एसेट का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, देखिए फिक्स एसेट जो होते हैं ये बिजनेस को चलाने के लिए होते हैं, ये बिजनेस का रिटर्न होते हैं। फिक्स एसेट जितना ज़्यादा होगा बिजनेस का रिटर्न उतना ज़्यादा होगा। फिक्स एसेट से प्रॉफिट जनरेट होता है, फिक्स एसेट से प्रॉफिट हमेशा जनरेट होता है। उसकी example, आपके पास पैसा है, ठीक है, फॉर example आपके पास टोटल जी बीस लाख रुपया है। अब आप सोच रहे हैं कि इस बीस लाख को मैं क्या करूं। आपने सोचा कि इस बीस लाख में से दस लाख की तो बिल्डिंग ले लेते हैं, पाँच लाख की हम मशीनरी ले लेते हैं और पाँच लाख जो इन्वेंट्री के लिए। इस it's mean कि आपने पंद्रह लाख इधर लगा दिया, पाँच लाख इधर लगा दिया। अब ये जो पंद्रह लाख है ना, ये तो आपको प्रॉफिट जनरेट करके देगा, और ये पाँच लाख किस लिए? ये पाँच लाख सिर्फ बिजनेस को चला कर देगा, इससे रिटर्न इतना ज़्यादा नहीं आएगा। देखें यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है कि हमेशा करंट एसेट के ऊपर लॉन्ग टर्म शॉर्ट रिटर्न होता है, लो रिटर्न होता है, और फिक्स एसेट पे हमेशा हाई रिटर्न होता है। आपने पाँच लाख रख दिया बिजनेस को चलाने के लिए और पंद्रह लाख लगा दिया बिजनेस के ऊपर इन्वेस्टमेंट है जो कि आपको हाई रिटर्न देगा।
ठीक है। अब इसके अगेंस्ट, अब इसका मतलब है आपके पास पाँच लाख है कपड़ा खरीदने के लिए, पाँच लाख है लेबर को सैलरी देने के लिए, आप बिजनेस स्मूथली करते जाएंगे। बट इसकी जगह पर अगर आप यहाँ पर ये कर देते हैं कि आप कहते हैं कि यार ये देखो पाँच लाख ऐसा है जिस पे रिटर्न कम मिलेगा, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न कम है और सेवेंटी फाइव परसेंट पे ज़्यादा है, आप कॉम्बिनेशन चेंज करते हैं। आप कहते हैं कि यार नहीं, इसकी जगह पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लगा देता हूँ अठारह लाख और यहाँ पर लगा देता हूँ दो लाख। It's mean कि आपका मेजर पोर्शन हाई रिटर्न पे चला गया और माइनर पोर्शन लो रिटर्न पे चला गया, तो प्रॉफिट तो बढ़ गया, लेकिन साथ ही क्या हो गया, वो कहता है रिस्क भी बढ़ जाएगा। रिस्क क्यों बढ़ जाएगा? रिस्क इसलिए बढ़ जाएगा कि देखें आपने अब बिजनेस को चलाने के लिए पैसा कम रखा है, पता चले कपड़ा शॉर्ट हो गया कभी, क्योंकि जी दो लाख रखा था पैसा ख़त्म हो गया, वर्कर को सैलरी टाइम पे नहीं मिल रही। तो हमने ना ये ट्रेड ऑफ करना होता है कि जहाँ पर रिस्क ज़्यादा होगा वहाँ पर रिटर्न ज़्यादा होगा, जहाँ पर रिस्क कम होगा वहाँ पर रिटर्न कम होगा। अगर आप net present net working capital positive रखते हैं तो it's mean कि आपने कम पैसा जो है वो फिक्स एसेट में इन्वेस्ट किया और ज़्यादा पैसा जो है एज प्रोपोर्शन ज़्यादा पैसा जो है आपने करंट एसेट में इन्वेस्ट किया हुआ है। अब करंट एसेट में जो ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है उसका इशू ये आएगा कि करंट एसेट ने तो प्रॉफिट जनरेट करके नहीं देना। करंट एसेट में ज़्यादा पैसा, मसलन बीस लाख था, मैंने बीस लाख की दो गाड़ियाँ खरीद ली, ठीक है, अभी नहीं दस लाख की एक गाड़ी खरीद ली और दस लाख रख लिया कि इसमें पेट्रोल डलवाना है, ड्राइवर को सैलरी देनी है। अब बिजनेस में तो कोई टेंशन नहीं है, बिजनेस के ऑपरेशन में कोई टेंशन नहीं, दस लाख रुपया रखा हुआ है उसके लिए मैंने भाई, बट अब प्रॉफिट कितना आएगा सिर्फ एक गाड़ी का, ठीक है। तो आपने बिजनेस तो स्मूथ चला, उसका कोई रिस्क नहीं है, उसके ऑपरेशन में कोई रिस्क नहीं है, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट रिटर्न कम होगा। अब इसकी जगह अगर नेगेटिव हो जाता है तो नेगेटिव का मतलब क्या है कि आपने फिक्स एसेट में ज़्यादा इन्वेस्ट, यहाँ पर आपने अठारह लाख कर दिया और यहाँ पर आपने दो लाख कर दिया, अब आपका रिस्क बहुत ज़्यादा है। पता चले कि आपने जस्ट लाइक जिस तरह मैंने एक और एग्जांपल दी कि बीस लाख की दो गाड़ियाँ खरीद ली, अब गाड़ियाँ तो दो खरीद ली, पेट्रोल के लिए पैसे कम है, कभी आप सवारी बिठा के पेट्रोल डलवा रहे हैं, कभी किसी से पकड़ के पेट्रोल डलवा रहे हैं, तो आपके बिजनेस के ऑपरेशन में प्रॉब्लम आ रहा है। बिजनेस के ऑपरेशन में क्या हो गया, आपका रिस्क हाई हो गया। बट क्योंकि अब गाड़ियाँ दो हैं, ठीक है, तो इनकम भी कितनी होगी, दो सोर्स से, तो आपका रिटर्न भी हाई हो जाएगा। तो जहाँ पर इसी तरह अगर हमने फॉर एग्जांपल दस लाख की बिल्डिंग खरीदी है, पाँच लाख की जगह आठ लाख की मशीनरी रख दी, आठ लाख का जब प्लांट लगा दिया तो इसका मतलब आठ लाख का प्लांट ज़्यादा होगा, मशीनें ज़्यादा होंगी एज़ कंपेयर टू पंद्रह लाख से। जब मशीनें ज़्यादा होंगी तो आपके पास कैपेसिटी बढ़ गई शर्ट स्टिच करने की, ठीक है। जितनी ज़्यादा शर्ट स्टिच करेंगे प्रॉफिट तो उतना होना है, बट दूसरी साइड पे प्रॉब्लम क्या है कि भाई आप दो लाख रुपया जिससे आप कपड़ा खरीद सकते हैं, आप सैलरियाँ दे सकते हैं, तो हो सकता है आपके ऑपरेशन में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाए, ठीक है। और अगर इस इस डायग्राम को देखें तो देखें आपने यहाँ पर क्या किया, इस डायग्राम के मुताबिक आपने ये करंट एसेट, करंट एसेट क्या होता है, शॉर्ट टर्म, ठीक है जी। करंट एसेट क्या होते हैं, हमेशा शॉर्ट टर्म होते हैं।
करंट लाइबिलिटीज़ भी क्या होती है हमेशा? शॉर्ट टर्म। फिक्स एसेट का रिटर्न क्या होना होता है? हमेशा लॉन्ग टर्म बेसिस पे आना होता है, ठीक है, after the some time period आना शुरू होगा। अब यहाँ पर आपने क्या प्रॉब्लम कहाँ पर आई, आपने यहाँ पर करंट एसेट का कुछ पोर्शन आपने करंट, करंट लाइबिलिटीज का कुछ पोर्शन करंट एसेट में लगा दिया, कुछ पोर्शन आपका फिक्स एसेट में लग गया। अब इशू क्या आएगा, यहाँ से जो रिटर्न आएगा वो तो आप पे कर देंगे, अब यहाँ से जो रिटर्न आना है वो आना लॉन्ग टर्म, और यहाँ पर जो वापस देने पैसे वो देने शॉर्ट टर्म। मतलब यहाँ पर पता चले कि वो कह रहा है सिक्स मंथ बाद आना शुरू हो जाएंगे, ये ये पैसे मिले ही तीन मंथ हैं, तो आप ये सिक्स मंथ के पैसे तीन महीने में कैसे देंगे, तो आपके ऊपर बर्डन आ जाएगा कंपनी के ऊपर, ठीक है। बर्डन किस चीज़ का आएगा कि आपने पेमेंट जल्दी करनी है और रिटर्न आपको लेट आ रहा है, तो पेमेंट जल्दी करनी है, रिटर्न लेट आने की वजह से कंपनी के ऊपर क्या आएगा, प्रेशर आएगा, जिसको हम कहते हैं ऑपरेशनल रिस्क। तो वहाँ पर रिस्क बढ़ जाएगा, रिस्क हाई हो जाएगा। क्या आपके ऊपर हमेशा प्रेशर है यार कोई क्रेडिटर पैसे लेने ही ना आ जाए, ठीक है, वो बैंक ओवरड्राफ्ट की पेमेंट्स का टाइम आ गया लेकिन अभी रिटर्न तो आया नहीं है, क्योंकि रिटर्न का ज़्यादा portion short term short term investment आपने ज़्यादा कर दी है लॉन्ग टर्म जगह पे। बट और यही काम आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट ज़्यादा देगा अगर आप इसको मैनेज कर सके कि नेगेटिव working capital हमेशा ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट में होता है अगर वो उसको मैनेज कर सकें, और अगर मैनेज ना कर सकें तो फिर वो नुकसान देगा, ठीक है। तो ये एक फ़ायदा है। अच्छा, अब इन दोनों के कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर पॉजिटिव एनपीवी का फ़ायदा क्या है कि आपको कभी भी ऑपरेशन में प्रॉब्लम नहीं आएगा, ये सबसे बड़ा एडवांटेज है कि हमेशा ऑपरेशनल आपके स्मूथ चलेंगे, आपको कभी इन्वेंट्री की ज़रूरत पड़े, कहीं पे पेमेंट्स करने की ज़रूरत पड़े, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, आपकी वर्किंग स्मूथ होगी। डिसएडवांटेज क्या है कि आपके रिटर्न जो होंगे वो कम हो जाएंगे, ठीक है। और अगर इधर आते हैं तो यहाँ पर एडवांटेज क्या है कि आपके रिटर्न ज़्यादा होंगे क्योंकि आपने ज़्यादा पैसा लॉन्ग टर्म जगह पे इन्वेस्ट किया हुआ है, फिक्स एसेट में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो आपके पास हमेशा क्या होगा, आपको हमेशा रिटर्न ज़्यादा आएगा। लेकिन इसका डिसएडवांटेज क्या है कि आपका रिस्क ज़्यादा होगा क्योंकि आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पे परमानेंट शॉर्ट टर्म बेसिस पे आपको पेमेंट्स करनी है। इसके अलावा इसका डिसएडवांटेज क्या हो सकता है, अगर आपके पास डेवलपमेंट के लिए आपको ने कोई ट्रेनिंग करवानी है या कोई शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आई तो आपके पास शॉर्ट टर्म पैसा नहीं है जिससे वो आप अपॉर्चुनिटी को अवेल कर लें, ठीक है। प्रॉब्लम ने daily to day day to day activities को परफॉर्म करने में आपको प्रॉब्लम आएगी और no advantage of the business opportunity, मतलब जो शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं वो आप अवेल नहीं कर सकेंगे, तो ये प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं। बट इन सारी चीज़ों से देखिए हमने क्या देखना होता है कि आपने किस रेशो को चेंज करना है तो आपको क्या इम्पैक्ट आएगा। तो आगे चलते हैं फर्दर। तो ये एक रेशो हमने दी कि अगर आप करंट एसेट्स को बढ़ा लेते हैं ये रेशो बढ़ जाती है। ये रेशो कब बढ़ेगी, अगर आपके करंट एसेट ज़्यादा हों और टोटल एसेट आपके कम हो जाए तो ये रेशो इंक्रीज़ हो जाएगी। ऐसे ही है, अगर ये काम होगा तो ये रेशो क्या होगी, इंक्रीज। तो करंट एसेट अगर आपने ज़्यादा रखे हैं तो बिज़नेस के ऑपरेशन में क्या फ़र्क पड़ेगा, रिस्क आपका कम हो जाएगा, क्योंकि ऑपरेशन आपके करंट एसेट में ज़्यादा पैसे पड़े, आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है शॉर्ट टर्म आप वहाँ से यूज़ कर लेंगे। लेकिन जब आपका ये डिक्रीज़ होगा तो आपका प्रॉफिट भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज़ हो जाएगा।
इसके अगेंस्ट अगर आप करंट एसेट में पैसे कम रखते हैं और फिक्स एसेट में पैसे ज़्यादा, टोटल एसेट में करंट एसेट में पैसे कम रखते हैं, तो उससे क्या होगा, ये रेशियो इंक्रीज़ कर जाएगी, ये सॉरी ये रेशियो डिक्रीज़ करेगी। जब करंट एसेट में पैसे कम होंगे तो आपके लिए ऑपरेशनल रिस्क बढ़ जाएगा, डे टू डे एक्टिविटी के लिए पैसा शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। बट इसके अगेंस्ट आपका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा, क्योंकि फाइनेंस जब हमने स्टार्ट की थी तो फाइनेंस सारी एक ही बेस पे, एक ही वर्क पे काम करती है। Higher the risk higher the return, lower the risk lower the return. तो ये रेशियोज हम समटाइम यूज़ कर लेते हैं। अब आगे जो हमारे पास बात आती है कि हम कुछ टाइप्स देखते हैं कि Working Capital की कुछ टाइप्स हैं, तो हम दो मेन टाइप्स इसको देखते हैं। Working Capital के एलिमेंट्स अगर हम देखें तो Working Capital के दो मेन एलिमेंट्स होते हैं। नंबर वन जो आपके पास एलिमेंट आता है that is called, अगर Working Capital के एलिमेंट देखें तो Working Capital में आपके पास दो ही चीज़ें थी, या तो करंट एसेट्स हैं या आपके पास करंट लाइबिलिटीज़ हैं। यही दो हम हमने पहले भी डिस्कस किया कि Working Capital बेसिकली क्या current asset and current liabilities की एडजस्टमेंट है। अगर करंट एसेट की बात करें तो करंट एसेट में मेन तीन चीज़ें होती हैं, या तो आपके पास कैश होगा, या आपके पास इन्वेंट्री होगी, और या आपके पास अकाउंट रिसीवेबल होगा, ठीक है। और अगर हमने करंट लाइबिलिटी करंट लाइबिलिटीज़ की बात करें तो करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर या तो हमारे पास करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर मोस्ट ऑफ द टाइम जो मेन एलिमेंट होता है that is called account payable. तो हमने जो जो अभी टॉपिक स्टार्ट करने हैं, हमने one by one cash, inventory और अकाउंट रिसीवेबल को डिस्कस करना है और उसके बाद अकाउंट पेएबल को डिस्कस करना है। एक चीज़ हम इसमें और इन करते हैं कि Working Capital की हम लोग वर्किंग Working Capital की कुछ टाइप्स हैं वो भी हम डिस्कस कर लें यहीं पे कि अगर हम Working Capital की टाइप्स डिस्कस करना चाहें टाइम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, तो Working Capital को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। नंबर वन हम रखते हैं परमानेंट Working Capital और दूसरा होता है हमारे पास seasonal working capital. Permanent working capital हम उसको कहते हैं, ये, ये ऑपरेशन के लिए वो पैसे जो हमें लॉन्ग टर्म बेसिस पे रेगुलर नेचर में हमें चाहिए होते हैं। मसलन अगर हम सी सी टेक्सटाइल गारमेंट्स की फैक्ट्री की बात कर रहे हैं या हम शॉप की बात करते हैं किसी की, तो शॉप के लिए परमानेंट परमानेंट पैसा कितना चाहिए रेगुलर नेचर में जो वो कपड़े ख़रीद के लाता है, ठीक है, उसका रेंट के लिए, उसके इलेक्ट्रिसिटी के बिल के लिए, सेलमैन की सैलरी के लिए रेगुलर नेचर में ये that is called permanent. Seasonal क्या होगा, देखें आप खुद अगर आप शॉप को माइंड में रखें तो हो सकता है कि वो डेली बेसिस पे मतलब रेगुलर नेचर में दस तरह की शर्टें रखता हो, दस तरह की पैंटें रखता हो, जितनी भी टाइप्स हैं उसकी दो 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 सेट लेके आता हो। लेकिन अगर ईद का सीज़न आएगा तो वो क्वांटिटी बढ़ा देगा। अब ईद के सीज़न में जो क्वांटिटी बढ़ाएगा तो उसके लिए उसको थोड़ा सा पैसा ज़्यादा चाहिए होगा फॉर द टाइम बीइंग। इसी तरह चौदह अगस्त आ गई, अब रेगुलर नेचर में उसके पास रेगुलर तरह के कपड़े होते हैं, चौदह अगस्त आई तो उसने क्या किया कि हरे रंग के शर्टें और ट्राउज़र लेके आने। अब वो ये तो नहीं करेगा कि बाकी सामान ना खरीदे और वो सिर्फ ख़रीद के ले आए। तो अब उस चौदह अगस्त के लिए जो स्पेशल उसने प्रोडक्ट परचेज़ करनी है उसके लिए उसको थोड़ा सा पैसा एक्स्ट्रा चाहिए होगा, that is called seasonal effect, ठीक है, सीजनल वेरिएशन है। इसी तरह फॉर एग्जांपल एक, एक, एक जनरल डिपार्टमेंटल स्टोर है, उसने कोल्ड ड्रिंक्स रखता है, ठीक है, रेगुलर नेचर में एक रेगुलर सेल होती है कोल्ड ड्रिंक्स की, वो उतनी परचेज करता है, वो उसका परमानेंट working capital हो गया। लेकिन जब ईद आएगी तो उसको पता है लोग ज़्यादा आएंगे, तो उसने ईद के लिए आइसक्रीम भी ज़्यादा मंगवाई होगी, कोल्ड ड्रिंक भी ज़्यादा मंगवाई होगी फॉर the time भी, तो that is called seasonal variation, seasonal working capital. अब अगर हम इसको ड्रॉ करें ना सीजनल और परमानेंट working capital को अगर ग्राफ पे, तो दो तरह के ग्राफ बनाने पड़ते हैं। हमें ये देखना पड़ता है कि ये हमारा जो बिज़नेस है, अगर वो स्टेबल बिजनेस है, स्टेबल इन्वायरमेंट है, स्टेबल बिजनेस इन्वायरमेंट है, तो फिर क्या होगा, फिर हमारा ग्राफ इस तरह का बनेगा, working capital हमारा स्मूथ चलेगा, परमानेंट working capital, और सीजनल वेरिएशन जो होगा, सीजनल रिक्वायरमेंट जो है वो हमारे पास सीजनल working capital ऐसा होगा। लेकिन अगर हमारा ग्रोइंग स्ट्रक्चर होगा कि अगर हमारे पास इस टाइम जो बिज़नेस है ग्रो स्टेज के अंदर है, ठीक है, तो फिर हमारे पास जो ग्राफ होता है वो परमानेंट working capital इंक्रीज़ कर रहा होता है टाइम टू टाइम, ठीक है। परमानेंट working capital क्या होगा, इंक्रीज़ कर रहा होगा, क्योंकि ग्रो कर रहा है ना आहिस्ता आहिस्ता। आपको आज आपने आज आपने कम सामान ला के रखा, जो कल को पैसे आए थोड़ा सा और बढ़ा लिया, फिर और बढ़ा लिया, तो आहिस्ता आहिस्ता आप अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं। और सीजनल सीजनल working capital भी इसके ऊपर यूँ मूव कर रहा होगा, that is called seasonal working capital. तो ये दो टाइप्स थी। क्या ऑर्गेनाइजेशन ये भी देखती है कि किस टाइम पे उसको कितना पैसा। मसलन मैं आपको सिंपल सी एक इससे हटके एक एग्जांपल देता हूँ। आपके जो बैंक्स होते हैं, अगर आपका बैंक बना हुआ ऐसे इलाके में जहाँ पर दफ्तर ज़्यादा हैं, ठीक है, ऑफिस ज़्यादा हैं, तो वहाँ पर देखें वो थ्रू आउट द मंथ जो होते हैं एक रेगुलर नेचर में अपने पास कैश रखता है। लेकिन स्टार्ट ऑफ द मंथ में और एंड ऑफ द मंथ में वो अपने पास कैश ज़्यादा रखता है, क्योंकि उसको पता होता है स्टार्ट ऑफ द मंथ में लोगों ने आके सैलरियाँ ड्रॉ करनी है और एंड ऑफ द मंथ में लोगों ने आके अपनी सेविंग ड्रॉ करनी है। और मिड ऑफ द मंथ में क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा सैलरी पर्सन है तो मिड ऑफ द मंथ के अंदर उनको ज़रूरत नहीं पड़ती वो रेगुलर नेचर के, तो वो अपने पास कैश की क्वांटिटी कम रखते हैं। लेकिन यही बैंक अगर मार्केट में बना हुआ है तो उसको पता है कि वहाँ पर कैश की रिक्वायरमेंट हर वक्त ज़्यादा होगी। मसलन शालमी में अगर कोई मार्केट ओपन है तो वो हमेशा फ्राइडे को जो है ना अपने पास कैश ज़्यादा रखते हैं। क्यों कि, कि फ्राइडे को क्या होता है, छोटे शहरों में छुट्टी होती है, छोटे शहरों के सारे ताजर इधर आए होते हैं पे, तो उनको पैसों की ज़रूरत होती है, तो इसलिए क्या करते हैं कि फ्राइडे को अपने पास कैश ज़्यादा रखते हैं as compare to Saturday Sunday, ठीक है। तो ये, ये आपको अपने नेचर ऑफ बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने किस तरह का हमारे पास किस तरह का आपने working capital आपके पास किस टाइम किस तरह का working capital मैनेज करना है। अच्छा, अगर हम वापस आते हैं यहाँ पर, तो हमने कहा working capital के एलिमेंट हमने देखे, परमानेंट एंड सीजनल वेरिएशन भी देखा। अब हम वन बाई वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कैश, कि कैश को किस तरह मैनेज करते हैं। अच्छा, ये जो working capital की मैनेजमेंट है ना, ये डिपेंड करेगी नेचर ऑफ बिजनेस के और साइज ऑफ बिजनेस के, ठीक है। अब कैश को सबसे पहले हम देखते हैं कैश को किस तरह मैनेज करना है। तो हम उसके लिए देखें हमें कैश कब कब से कब तक चाहिए होता है। सबसे मेन एलिमेंट है कि कैश की रिक्वायरमेंट होती कब से कब तक है। अच्छा, अगर हम कैश को देखें तो देखें सबसे पहले बिजनेस में जिस तरह हमने गारमेंट्स की बात की, हम हमारे पास सबसे पहले क्या होगा, कैश होगा। कैश से हम क्या करेंगे, इन्वेंट्री परचेज करेंगे। इन्वेंट्री से क्या करेंगे, वर्क इन प्रोसेस होगा। वर्क इन प्रोसेस से क्या होगा? फिनिश गुड्स बनेगी। फिनिश गुड्स से क्या होगा? सेल होगी। सेल अगर क्रेडिट पे है तो क्या बनेगा? अकाउंट रिसीवेबल। और अकाउंट रिसीवेबल से हमें क्या मिलेगा? कैश मिलेगा। ऐसे ही है। फिर ये कैश क्या होगा? फिर ये इन्वेंट्री में कन्वर्ट होगा, फिर ये वर्किंग वर्किंग प्रोसेस में जाएगा। ठीक है, तो ये सर्कल चलता है। ठीक है, इसका मतलब है कि आपको इस सर्कल के लिए पैसे चाहिए। आज अगर आप कैश में इन्वेंट्री परचेज करते हैं तो आपको एक टाइम लगेगा उसको दोबारा कैश में कन्वर्ट करने के लिए। तो हमारी लैंग्वेज में इसको कहते हैं operating cycle. क्या कहते हैं? Operating cycle. कि हमने ये देखना होता है कि और कितनी देर के लिए ऑपरेशन में पैसा बाउंड रहता है, हमें ये कैलकुलेट करना होता है। अच्छा, अब ये डिपेंड करेगा नेचर ऑफ बिजनेस पे। मसलन ये तो मैंने बात की गारमेंट्स फैक्ट्री की, इसकी जगह पर अगर मैं बात कर देता गारमेंट्स शॉप की तो उसका साइकिल बड़ा इससे डिफरेंट होता है। गारमेंट शॉप ने क्या करना होता है, उसके पास कैश होगा, कैश से वो क्या करेगा, इन्वेंट्री खरीदेगा, इन्वेंट्री को सेल आउट करेगा, उसके बाद कैश आ जाएगा। फिर वो इन्वेंट्री खरीदेगा, सेल आउट करेगा, कैश आ जाएगा, तो उसका सर्कल स्मॉल है। ठीक है, तो ये डिपेंड करेगा नेचर ऑफ बिजनेस। इसी तरह अगर सब्जी की दुकान की बात करें तो उसके पास और हो सकता है सर्कल शॉर्ट हो। उसने सुबह जाना है, मंडी से सब्जी खरीद के लानी है, शाम तक बेचनी है, जो पैसा आएगा सुबह से जाके उससे दोबारा खरीद के ले आनी है, तो उसका operating cycle और स्मॉल है। तो जितना ज़्यादा बड़ा operating cycle होगा आपको उतना ज़्यादा पैसे की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, अब कैश का, कैश की जब हमने मैनेजमेंट करनी है तो इसमें हमने दो चीज़ें निकालनी है कि हमें कैश कितने डेज़ में, कितने दिन के लिए चाहिए, कैश कितने दिन के लिए चाहिए और कितना चाहिए, अमाउंट कितनी चाहिए, क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, ये दो चीज़। तो operating cycle आ गया। अगर इस operating cycle के अंदर हम एक चीज़ ऐड कर दें तो जिस तरह हमने यहाँ पर क्रेडिट पे सेल कर दी, तो हो सकता है ना हमने इन्वेंट्री भी क्रेडिट पे परचेज़ की और इसके दरमियान में यहाँ पर कहीं अकाउंट पेबल आ रहा हो। ठीक है, तो अगर इसके दरमियान में यहाँ पर अकाउंट पेबल को बीच में एडजस्ट कर दें इस सर्कल के दरमियान में, तो इसको हम फिर कह देते हैं cash conversion cycle. क्या हमें टोटल पैसा कितनी कितना दिन के लिए पैसा चाहिए। तो पहली चीज़ क्या थी, operating cycle, दूसरा क्या है, cash conversion cycle. Operating cycle जो है ये हमेशा करंट एसेट्स पे बनता है सिर्फ, ठीक है, और अगर उसके अंदर करंट लायबिलिटीज़ को भी इन्वॉल्व कर लें तो वो क्या बन जाता है, cash conversion cycle. ठीक है, तो इसके फार्मूले देखते हैं आगे हम। तो सबसे पहले हमारे पास था operating cycle. अब operating cycle की अगर डेफिनेशन देखें तो हमने कहा operating cycle बेसिकली है क्या, operating cycle है कि बिजनेस में जो कैश से हमने इन्वेंट्री परचेज की वो दोबारा कब कैश में कन्वर्ट होगी। अब उतने दिन के लिए आपको पैसा बाउंड हो जाता है। मसलन अगर मैंने आज दस लाख का कपड़ा ख़रीदा, दस दिन लगेंगे उसको शर्ट में कन्वर्ट होने में पाँच दिन लगेंगे उसको बिकने में, जिसने ख़रीदा उसने भी आगे पाँच दिन लेने हैं, तो इसका मतलब मेरा पैसा कितनी देर बाउंड हो गया, ट्वेंटी डेज बाउंड हो गया। अब मुझे जो पैसा चाहिए बीस दिन के लिए चाहिए, that is called operating cycle. अब बीस दिन क्या है, एक दफ़ा बीस दिन के लिए अरेंज करना है ना, फिर कल के लिए दोबारा पैसा चाहिए परसों, लेकिन बीस इक्कीसवें दिन जाके मुझे पैसा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो जो बीसवें दिन पैसा लगाया था वो कन्वर्ट हो चुका होगा, तो मुझे ओवरऑल ट्वेंटी डेज़ के लिए पैसा चाहिए होता है, उसके बाद वो सर्कुलेट होता रहता है, ठीक है। तो इसके लिए हम उसको operating cycle कहते हैं। और क्या operating cycle क्या कहते हैं, is the time between the ordering material and collection cash, कि मटीरियल का ऑर्डर देने से कैश कलेक्ट करने के दरमियान जो टाइम पीरियड होता है that is called operating cycle. और cash conversion cycle क्या है, is the is time between when the firm pay suppliers payable for inventory and collect cash from the sale of the finish goods. क्या चीज़ इन्वेंट्री का ऑर्डर दिया, उधार पे पकड़ा, उससे लेके कैश रिसीव करने तक का जो टाइम पीरियड है। अब उससे होता है कि यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं। मैंने कहा कि जी फॉर एग्जांपल हम इन्वेंट्री को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करते हैं, इन्वेंट्री को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करने पे हमारे लग जाते हैं दस दिन, ठीक है। और फिनिश गुड्स से हमने क्या किया, उसको सेल आउट करके अकाउंट पेएबल बना दिया। अकाउंट पेएबल को कैश में वापस लेने में भी हमें लगते हैं दस दिन, तो इसका मतलब टोटल हमें पैसा चाहिए बीस दिन के लिए, that is called operating cycle. अब फॉर एग्जांपल हमने जिससे इन्वेंट्री खरीदी है उससे उसको उससे हमने लिया फाइव दिन का क्रेडिट, ठीक है, cash conversion cycle. तो हमें अल्टीमेटली पैसा कितने दिन के लिए चाहिए, तो उसके लिए एक छोटी सी एग्जांपल देखें। फॉर एग्जांपल एक पर्सन है जिससे मैंने पैसा लेना है दस दिन, दस दिन के बाद मुझे उससे पैसा मिलना है, ठीक है, और एक बंदा जिसकी मैंने पेमेंट करनी है दो दिन बाद, तो मुझे पैसा कितने दिन के लिए मैनेज करना है, ठीक है। अब दो दिन बाद मुझे पेमेंट करनी है, दस दिन बाद मुझे पेमेंट मिलनी है, तो देखें हो सकता है मैंने कहीं से फाइनेंसिंग करनी है ना, कहीं से पैसा अरेंज करना है। बिजनेसमैन ने कभी पैसा जेब में नहीं रखा होता, वो अपने पैसे को मैनेज कर रहा होता है। हो सकता है मैं बैंक के पास जाऊँ, बैंक को कहूँगा यार मुझे आठ दिन के लिए पैसे दे दें सिर्फ, ठीक है। अब आठ दिन क्या कि उसने पैसे दिए, मैंने उस बंदे को दे दिए जिसको देने थे, दस दिन बाद जब मुझे पैसे रिसीव होंगे मैं वो आ, वो उसको दे दूँ, बैंक को वापस दे दूँगा। तो इसका मतलब मुझे पैसा जितने आपके पास क्रेडिट पीरियड होता है वो हम अपने operating cycle में से लेस कर देते हैं। तो it's mean हमें टोटल जो कैश मैनेज करना है वो पंद्रह दिन के लिए। तो ये cash conversion cycle हमारा क्या बना, पंद्रह दिन, फिफ्टीन डेज़ के लिए हमें पैसा मैनेज करना है। तो मैंने कहा दो चीज़ें हमें निकालनी होती हैं, एक हमें निकालना है cash conversion cycle के टोटल पैसा चाहिए कितने दिन के लिए, और दूसरी चीज़ हमने कैलकुलेट करना था how much amount जो हमें ज़रूरत है, नीड है इस पंद्रह दिन के लिए। हमने कहीं से शॉर्ट टर्म उसको बोरो करना है, ठीक है, उसके ऊपर हो सकता है हमें इंटरेस्ट पे करना पड़े, तो हमने उसकी कैलकुलेशन करनी होती है कि how much amount और उसके ऊपर हमारी कॉस्ट क्या आ रही है। तो एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पर। तो ये फार्मूले लिखे हमें। सबसे पहले operating cycle का फार्मूला क्या है कि हम एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री को एवरेज कलेक्शन पीरियड, क्योंकि हमने टाइम पीरियड निकालना है तो एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री को एवरेज कलेक्शन पीरियड पे डिवाइड कर देते हैं।
और प्लस कर लेंगे। और अगर हमने cash conversion cycle निकालना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, operating cycle के अंदर माइनस कर देते हैं एवरेज पेमेंट पीरियड। अगर फार्मूले, इसके हम फार्मूले भी वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर हम नंबर लगा लेते हैं वन टू थ्री। अगर हम यहाँ पर one average age of inventory का फार्मूला लिखना चाहें, average age of inventory is equal to क्या फार्मूला होता है एवरेज एज, एवरेज एज, अच्छा एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री, इसका मतलब इन्वेंट्री हमारे पास एक एलिमेंट है। इन्वेंट्री किसकी वजह से बनती है? सी जी एस की वजह से बनेगी, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम 365 से, तो आपके पास average age of inventory. Average age of inventory से मुराद क्या है कि जब आप एक कपड़ा ख़रीदते हैं उसको शर्ट में कन्वर्ट करके वापस वो कपड़े में कब आएगा, मतलब वापस वो कैश में कब, कितनी दफ़ा वो आप कितने दिन के अंदर आप एक सर्कुलेशन पूरा कपड़े को शर्ट में कितने दिन के अंदर आप पूरा कर लेते हैं। अच्छा, उसके बाद सेकंड हमारे पास था एवरेज कलेक्शन पीरियड। कलेक्शन किससे की जाती है? अकाउंट रिसीवेबल से, ऐसे ही है ना, जिन, जिनको हमने उधार पे सेल किया होता है अकाउंट रिसीवेबल। अकाउंट रिसीवेबल कौन लोग होते हैं? जिनको हमने सेल किया होता है। तो account receivable divide by sale multiply by 365। अगर क्वेश्चन में मेंशन किया हुआ है कि ईयर जो है 360 का है तो आप 360 यूज़ करेंगे, अदरवाइज बाय डिफ़ॉल्ट हम 365 यूज़ करते हैं। उसके बाद थर्ड हमारे पास था फार्मूला एवरेज पेमेंट पीरियड। अब एवरेज पेमेंट पीरियड, पेमेंट किससे, पेमेंट किसको करते हैं हम? अकाउंट पेबल्स को। अकाउंट पेबल बनते कहाँ से हैं? परचेजेस से। तो account payable divide by purchase और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 365 से, तो हमारे पास क्या आ जाएगी? एवरेज पेमेंट पीरियड आ जाएगा। तो समटाइम तो क्वेश्चन में ये दिए होते हैं, और अगर नहीं दिया होगा तो हम क्या करेंगे, फिर उसको कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, तो ये, ये हमारे पास फार्मूले यूज़ होंगे। जो अब हम एक इलस्ट्रेशन क्वेश्चन करते हैं, example number one. Example number one में कहता है, सबसे पहले रिक्वायरमेंट कहता है calculate the cash conversion cycle. किसमें cash conversion cycle किसमें निकलेगा? हमेशा डेज में। आगे बोलते हैं calculate the resource max invest in the cash conversion cycle. तो वही बात हमने की कि दो चीज़ें पूछेगा आपसे। पहली चीज़ क्या पूछेगा कि जी कितने दिन के लिए पैसा चाहिए, दूसरी चीज़ कितना पैसा चाहिए। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें कैश cash conversion cycle पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। रिक्वायरमेंट वन में क्या पूछा हुआ है जी, cash conversion cycle C C C. Formula क्या है इसका? इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री, इसमें प्लस करना है एवरेज कलेक्शन पीरियड और माइनस कर देना है average payment period. Question read out करते हैं। कहता है Max company produce of paper dinnerware has annual sale of 10 million, cost of goods 75% of sale and purchase that are 65% of the cost of goods sold. Max has the average age of inventory. अब उसने कैलकुलेट करके दे दिया एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री, ठीक है, 60। तो average age of inventory 60 days आ गया।
आगे उसके बाद क्या दिया है, कहता है and average collection period forty days. तो एवरेज कलेक्शन पीरियड आपके पास आ गया फोर्टी डेज़ का। और उसके बाद हमने क्या किया, कहते हैं एवरेज पेमेंट पीरियड जो है वो थर्टी फाइव डेज़ है, तो वो हमने लेस कर दिया थर्टी फाइव डेज़। तो टोटल करें कितना आता है, सिक्सटी और फोर्टी आपके पास हंड्रेड बना, माइनस थर्टी फाइव करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्सटी फाइव। तो एवरेज कलेक्शन पीरियड आपका आ गया सिक्सटी फाइव। सेकंड उसने क्या पूछा है, सेकंड उसने पूछा है कि how resource was invested, कितने पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। अब देखिए आपको इन्वेस्टमेंट करनी कहाँ पर है, आपको इन्वेंट्री परचेज करनी है, एक उसके लिए पैसा चाहिए, अकाउंट रिसीवेबल पैसा लेके चले गए आपका, जितने दिन वो पैसा अपने पास रखेंगे आपको उतना पैसा और चाहिए, ठीक है, ये दो चीज़ें सम। और तीसरा जिन लोगों से आपने उधार लिया वो बीच में से निकाल दें, क्योंकि वो तो पैसा नहीं चाहिए। मसला अगर मैंने दस लाख किसी से लेना है और पाँच लाख मैंने किसी को देना है तो इसका मतलब अल्टीमेटली मुझे कितना पैसा आएगा, दस लाख रुपया, ठीक है, मुझे उसके लिए वो इन्वेस्टमेंट करनी है, बाकी तो मैंने वो इधर से लेके इधर दे देने, तो वो, वो तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो वो फ़र्क वो है कि जो मैंने अरेंज जितने पैसे मुझे लेट मिले तो वो हम बीच में से लेस कर देंगे। तो हमें यहाँ पर तीन चीज़ें चाहिए, इन्वेंट्री की वैल्यू चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर इन्वेंट्री की वैल्यू नहीं दी हुई तो देखें, लेकिन हमने यहाँ पर फार्मूले यूज़ किए हैं। अब इसके अंदर इन्वेंट्री भी दी हुई है, इसके अंदर हमें अकाउंट रिसीवेबल भी दी है, इसमें अकाउंट पेबल भी। अगर तो क्वेश्चन में ये तीनों चीज़ें डायरेक्ट दी हों तो हम उनको कैलकुलेट कर लेंगे, और अगर ये तीनों चीज़ें नहीं दी होंगी तो हम ये फार्मूला यूज़ करके रिवर्स कैलकुलेशन से उसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो हम यहाँ पर कैलकुलेशन करते हैं, हमें तीन चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ क्या चाहिए हमें, हमने कहा सबसे पहली चीज़ तो हमें चाहिए इन्वेंट्री। अब इन्वेंट्री का फार्मूला हम क्या पुट करेंगे, इस फार्मूले को रीअरेंज करेंगे। जब रीअरेंज करेंगे सी जी एस यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, उधर उधर जाके मल्टीप्लाई, और वो उधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड। तो फार्मूला आपके पास क्या बनेगा इन्वेंट्री कैलकुलेशन का, सी जी एस को मल्टीप्लाई कर देंगे एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री और उसको डिवाइड कर देंगे 365 पे। इसके बाद हमें दूसरा चाहिए अकाउंट रिसीवेबल। अकाउंट रिसीवेबल के लिए हम क्या करेंगे, किसकी बेस पे बनता है, sale multiply by average collection period divide by 365। और तीसरी चीज़ क्या थी हमारे पास, अकाउंट पेएबल। उसके लिए हम क्या करेंगे, purchase multiply by average payment period divide by 365। तो ये हम कैलकुलेशन कर लेंगे तो हमारे पास ये तीनों चीज़ें आ जाएंगी। डेटा पुट करते हैं। सबसे ऊपर सी जी एस चाहिए। सी जी एस क्वेश्चन में दी हुई है, कहता है C G S, C G S is seventy five percent of sale. Sale कितनी है, टेन मिलियन, तो टेन मिलियन सेवन ज़ीरो आ गए मल्टी पॉइंट सेवन फाइव, तो ये आपके पास क्या बन गया सी जी एस। आगे लेना मल्टीप्लाई करना है, एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री कितनी थी हमारे पास सिक्सटी डेज, और उसको डिवाइड कर देना है थ्री सिक्सटी फाइव पे, एक आ गया। सेकंड आ जाए, यहाँ पर हमें लेना है सेल, तो सेल दिया हुआ था डायरेक्टली टेन मिलियन और इसको मल्टीप्लाई करना है, एवरेज कलेक्शन पीरियड दिया हुआ है हमारे पास forty divide by three sixty five. उसके बाद हमारे पास तीसरा आ गया परचेज। अब परचेज भी क्वेश्चन में मेंशन थी sixty five percent of C G S, तो हम पहले क्या करेंगे ten million multiply point seven five, ये क्या बन गया सी जी एस, इसको मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट सिक्स फाइव से तो ये बन गई परचेज, और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे thirty five divide by three sixty five. तो कैलकुलेशन करेंगे one two three two eight seven six point seven है तो हम डबल सेवन कर लेते हैं। सेकंड आ गया one zero nine five eight nine zero और ये वैल्यू आ गई थर्ड सिक्स सिक्स। अब इनको करेंगे तो one two three two eight double seven plus one zero nine five eight nine zero minus करेंगे four six seven four double six, तो ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी one eight six one three zero one. तो ये, ये, तो ये, ये वो अमाउंट है जो कि हमें working capital के लिए ज़रूरत है, क्योंकि working capital की अम-, जो चाहिए हमें सिक्सटी फाइव डेज़ के लिए अमाउंट चाहिए, और वो कितनी अमाउंट चाहिए वो हमने कैलकुलेट कर ली one eight six one three zero one चाहिए। ठीक है, अब ये, ये पैसा हम कहीं से मैनेज करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर वो कहता है कि हमें जो फिनेंसिंग मिल रही है, मसलन अगर हम किसी बैंक से लोन वगैरह लेते हैं तो वो मिल रहा है जी, फिनेंसिंग जो है वो मिल रही है ट्वेल्व परसेंट पे, ठीक है, ट्वेल्व परसेंट पे फिनेंसिंग मिल रही है। तो हम जस्ट क्या करेंगे, इस, इस वैल्यू का ट्वेल्व परसेंट ले लेंगे, ट्वेल्व परसेंट लें इस वैल्यू का, तो ट्वेल्व परसेंट इस वैल्यू का ले लेंगे तो one eight one, one eight six one three zero one multiply point one two, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी double two three three five six. तो ये हमारी कॉस्ट है। तो ये हमारी कॉस्ट आ गई working capital की कि फंड नीड कितना है, हमें कितने दिन के लिए पैसा चाहिए, पैंतीस, अ, पैंसठ दिन के लिए कितना पैसा चाहिए, one eight six one three zero one, उसकी कॉस्ट की आएगी, हमारी इन्वेस्टमेंट कितनी है double two double three five six, क्योंकि ये कम कर दें तो, और या समटाइम वो क्या करते हैं ये कैलकुलेशन नहीं करता, वो इन्वेंट्री वगैरह खुद ही डायरेक्ट कैलकुलेट करके आपको दे देता है, तो फिर हम उसको लेके चलते हैं। ठीक है, तो उसके बाद अगर हम देखते हैं फंड, अ, रिक्वायर्ड फॉर इसकी कुछ परमानेंट एंड सीजनल फंडिंग जो हमने देखी पहले, कहते हैं in firm sales are constant then its investment in the operating assets should also be constant and the firm has only the permanent fund, uh, permanent funding.
और अगर साइक्लिकल सीजनल आता है तो उसके अंदर फिर हम सीजनल वेरिएशन, जिस तरह मैंने कहा ईद का सीज़न आएगा या हमारे यहाँ चौदह अगस्त का सीज़न आएगा तो वहाँ पर हमें इन्वेंट्री ज़्यादा चाहिए होती है, तो वो सीजनल रिक्वायरमेंट्स आ गई। उसके बाद फंड रिक्वायरमेंट ऑफ द, उसके बाद हमारे पास दो अप्रोचेज़ होती हैं, एक होती है अग्रेसिव और एक होती है कंजर्वेटिव। अग्रेसिव अप्रोच ये होती है कि हम क्या करते हैं, शॉर्ट टर्म डेट को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में लगा देते हैं, ठीक है, जिसको हमने कहा नेगेटिव नेगेटिव working capital पे ले जाते हैं। और कंजर्वेटिव का मतलब कि हमने कहा कि हमने कोई रिस्क नहीं लेना है, तो वहाँ पर फिर हम क्या करते हैं, पॉजिटिव working capital के ऊपर कैलकुलेशंस अपनी लेके चले जाते हैं। उसके बाद strategy of the managing the cycle, अगर आप इसको मैनेज करना चाहते हैं तो क्या होता है, देखें सिंपल है, आप अगर इसको मैनेज करना चाहते हैं तो उसका सबसे पहला तरीका क्या क्या है कि आप सी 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 का फार्मूला देखें, उसमें क्या है, average age of inventory plus average collection period minus average payment period. अब ऑर्गेनाइजेशन को अगर उसको मैनेज करना चाहते हैं, मैनेज करने से मुराद क्या है कि वो वो इसको लो करना चाहते हैं, ठीक है। अब इसको लो करने का, क्योंकि जितने कम दिन के लिए पैसा चाहिए होगा आपको उतना ज़्यादा बेनिफिट है, जितनी जल्दी आपका कैश दोबारा कैश में कन्वर्ट हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन के लिए उतना बेनिफिट है। अब उसके लिए सबसे आसान तरीका क्या क्या है, पहला काम तो ये करेंगे कि एवरेज एज ऑफ इन्वेंट्री को कम करने की कोशिश करेंगे। क्या आप अपना जो ऑपरेशन साइकिल है उसको शॉर्ट करेंगे कि कपड़ा ख़रीदा जल्दी से वो शर्ट में कन्वर्ट होकर सेल आउट हो जाए। सेकंड एलिमेंट आप क्या कर सकते हैं, एवरेज कलेक्शन पीरियड, कि जिन लोगों को पेमेंट्स दी हैं, जिनको क्रेडिट पे सेल किया, आपकी कोशिश होगी या वो जल्दी उनसे पैसे ले लें। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उनको डिस्काउंट की ऑफ़र करा सकते हैं कि जी जो दस दिन के अंदर अंदर पैसा देगा हम उनको डिस्काउंट दे देंगे, ठीक है। आप इस तरह की कोई फैसिलिटी करके तो उसको शॉर्ट करने। और एवरेज पेमेंट पीरियड के लिए इसको हम बढ़ाना चाहते हैं। बढ़ाने का सबसे आसान तरीका होता है कि हमारे एक जनरल फिनोमेना पाया जाता है, जब किसी से उधार लेते हैं ना, घर पहुँचते पहुँचते सोचते हैं अल्लाह करे वो मारी जाए, पैसे देने ही ना पड़े, ठीक है, पैसे देने ही ना पड़े, या कम से कम ये सोचते हैं यार उसका सर लगे कहीं याददाश्त ही भूल जाए। तो सिंपल वर्ड में हम इसको शॉर्ट करने की कोशिश करते हैं, इसको भी शॉर्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसको शॉर्ट करने में हम इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि ये ना हो कि आप इसको इतना शॉर्ट कर दें कि कोई आपसे चीज़ ख़रीदने को तैयार ना हो। तो मार्केट के नॉर्म्स देखने पड़ते हैं कि अगर मार्केट में एक ट्रेंड चल रहा है कि जी जितने भी आपकी इंडस्ट्री में लोग हैं वो दस दिन का क्रेडिट करते हैं और आप अगर उसको पाँच दिन पे लाने की कोशिश करेंगे तो फिर वो कस्टमर आपके पास नहीं आएगा, आपके कंप्यूटर के पास चला जाएगा। तो मार्केट के नॉर्म्स के अंदर रहते हुए, मार्केट प्रैक्टिस के अंदर रहते हुए आपने उसको शॉर्ट करना है। और इसको लेंथी करने की ख्वाहिश है, लेकिन आपने इसको इतना लेंथी नहीं करना कि आपकी क्रेडिट वर्दीनेस ख़त्म हो जाए, कि मार्केट में आप बदनाम हो जाए, वही इसको उधार दिया तो ये तो पैसे वापस नहीं देता जल्दी। तो आपने इसको लेंथी करना है लेकिन अपनी गुडविल ख़राब नहीं करनी। तो अगर आप ये काम कर लेते हैं और cash conversion cycle जितना शॉर्ट होगा ऑर्गेनाइजेशन के लिए उतना बेनिफिशरी होता है, ठीक है। तो ये थी कुछ चीज़ें जो हमने डिस्कस करनी थी। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।